प्रदेश के अर्थिक राजधानी इंदौर में इन निनों एक पेड़ मा के नाम अभियान चलाया ज़ा रहा है जोहां इसी के अंतरगत लोखंडे पुल के पास 51,000 पौधे रोपे गए हैं देखिए ये खास रिपो इन दौर में 7 जुलाई से शुरू हुआ महा अभियान 14 जुलाई तक चलेगा जोहां इस अभियान के अंतरगत 51,000 पौधे लगाये जाएंगे इस दौरान लोखंडे पुल के पास बड़ी संख्या में पौधार उपन किया गया जोहां लगभग 51,000 पौधे एक साथ लगाये इस दौरान कैबिनिक मंत्री कैलाश विजवरगिया महापौर पुश्यमित्र भारगव विधाक गोलु शुकला पारशत सुरेश टाकल कर समेट तमाम जन पृतिनिधी मौझूद रहे देखिये बच्चों में संस्कार डालना भज़ जरूरी है बच्चे अपने हाद से पेड लगाए और कभी-कभी देखने भी आए जब पेड बढ़ता है तो सकारात्मा कुर्जा देता है बच्चों को मन में भी लगता है कि हमने पेड लगाए वो बढ़ रहा है तो उनमे तो भी सकारात्म कोर्जा आती है और यहां के पार्शय निहां के विधायक जी ने जो एक अदभूत कारिक्रम किया हमने विकलाम भाई के साथ पेड़ लगा है चोटे चोटे बच्चों के साथ पेड़ लगा है बुजरगों के साथ पेड़ लगा है 70-70 साल के लोगों के साथ तो ये सब जो पेड़ लगाने का संसकार देने का काम हम सब कर रहे हैं, हम एक बार संसकार डाल देंगे तो हम इस दुनिया में नहीं रहेंगे तो भी लोग पेड़ लगाते रहेंगे महापौर पुष्यमित्र भारगव और विधायक गोलु शुकला ने सभी शहरवासियों से पौधर ओपन करने की अपील की है 51 लाख पौधे के लक्ष में इंदौर की जनता सामाजिक संस्थाएं लगातार हर दिन व्रक्षार ओपन कर रही है आज एतिहासिक रूप से यहां हमारे वार्ड 57 में सुरेश टाकलकर जी गजानन गावडे जी ने विधायक गोलु शुकला जी के नेत्रत में नदी किनारे व्रक्षार ओपन करकर एक बड़ा संदेज दिया है जो इंदौर के अभियानों में सबसे अधिक पौधे इन्होंने लगाएं मैं उनको बदा अब्यान के तहट स्कूली बच्चों ने पौधार ओपन कर परियावरन संदेश दिया है कि दिनदे़्ट में इन्होंने जिन दे एके नद में आता है कि औरयो है कि अगुधे समें बच्पने पार बाइब को यहाली चोंने thought बाले है तो Chief Rainide कुल मिला कर देखा जाए तो प्रदीश की आर्थिक रास्थानी इंद और में इन दिनों एक पेड़ मा के नाम अभियान चलाया जा रहा है जहां इसी के अंतरगत लोखंडे पुल के पास एक कावन हजार पौधे रोपे गए हैं ब्यूरो रिपोर्ट, MB News, इंद और